प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में ये बैठक हुई मीटिंग में संगठन की मजबूती को लेकर चर्चा की गई और इस दोरान कॉंग्रेस के कई मोर्चा प्रकोष्ट के अध्यक्ष शामिल हुए साधी कारेकारी अध्यक्ष गीता कोड़ा शहजादा अन्वर संगठन प्रभारी रवींद्र सिंग्भेस दोरान मौजूद रहे कॉंग्रेस का मन्थन ठाकूर की बैठक प्रदेश अध्यक्ष की मोर्चा प्रकोष्टों के साथ चर्चा अपनी पीडा छोड़िये जनता की पीडा सुनिये प्रदेश अध्यक्ष प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष का पदभार संभालने के बाद राजेश ठाकूर संगठन को लेकर रेस हो चुके हैं रविवार को प्रदेश अध्यक्ष ने पार्टी के मोर्चा प्रकोष्ट के साथ बैठक की इस बैठक में पाटी के तीन कारेकारी अध्यक्ष भी मौजूद थे प्रदेश अध्यक्ष ने मोर्चा प्रकोष्ट को कई दिशा निर्देश दिये साथ ही कहा है कि अब अपनी पीडा बयान करने की जगा जनता की पीडा दूर करने में जुटिये अध्यक्ष गन थे नोर्चा संगठन के सभी लोगों ने आस्वस्त किया है कि पूरी मुस्ताइदी के साथ काम करेंगे और जो सरकार के भी योजनाय है उसको कैसे प्रचारित प्रचारित करना है उस पर भी चर्चा हुई है कि आगर कोई OBC विभाग है तो जो पिछड़े लोगों का मामला है उनके कोई इसका या अल्प संख्रक का मामला है तो उसको वो लोग उस मंत्राले तक कहुँचार वहां से ये नहीं होना चाहिए कि सिर्फ आप बंद कमरे में हमसे तो बात कर रहे हैं और आगरह और सत्यागरह दोनों जारी रहना चाहिए अनुसासन के साथ कॉंग्रेस भवन में हुए पार्टी के इस बैठक में प्रदेश अध्यक्ष ने कई महत्वपून टास्क मोर्चा प्रकोष्ट को दिये हैं प्रदेश कॉंग्रेस के संगठन प्रभारी रविंदर सिंग ने बताया कि मूर्चा प्रकोष्ट प्रदेश अध्यक्ष के साथ तालमेल बिठाकर संगठन को मजबूत करेगा। जब हर एक करेकरता खुसी और उत्साहित होके अपने कारे का निर्वहन करेगा और वो आज इस बैठक में देखने को मिला। कॉंग्रस प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद लगातार राजेश ठाकुर संगठन को मजबूत करने के लिए रेस नजर आ रहे हैं। लगातार बैठकों का दौर चल रहा है और राची में कॉंग्रस की बैठक होई प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में बैठक आयोजन किया गया। मीटिंग में संगठन की मजबूती को लेकर चर्चा की गए। इस दौरान कॉंग्रस के कई मोचा प्रकोष्टों के अध्यक्ष भी शामिल हुए। साथी कारेकारी अध्यक्ष गीता कोड़ा और शाहजादा अन्वर संगठन प्रभारी रवींद्र सिंग भी इस बैठक में मौझूद रहेगी कैसे संगठन को मजबूत किया जाए। के साथ चर्चा हुई अपनी पीड़ा छोड़िये जनता की पीड़ा सुनिये कहा है प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने तो कॉंग्रस का मन्थन लगातार जारी है कि कैसे संगठन को मजबूती दिया जाए। बैठक कर रहे हैं मंधन कर रहे हैं कि कैसे संगठन को मजबूत किया जाए। नई रणीती के तहत कैसे आगे बढ़ा जाए। और आज भी इसी सलसले में बैठक हुई जिसमें राजेश ठाकुर जो की कॉंग्रस के नए प्रदेश अध्यक्ष हैं। उन्होंने साफ तोर पर कहा है कि अपनी पीड़ा अब छोड़िये लोगों की पीड़ा समझने का समय है। उन्हें क्या परेशानी हैं वो समझना है। प्रदेश अध्यक्ष की मोचा प्रकोष्टों के साथ चर्चा हुई। तो राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में बैठक कायोजन किया गया जहां पर संगठन को मजबूती देने के सिलसले में बादचीत हुई। कई प्रकोष्टों के साथ ही बैठक हुई। और राजेश ठाकुर ने साफ़तार पर कहा कि अपनी पीड़ा छोड़िये और जनता की पीड़ा को सुनिये। तो प्रदेश अध्यक्ष की मोचा प्रकोष्टों के साथ मन्थन। तो प्रदेश अध्यक्ष की कमांड संभालने के बाद से ही राजेश ठाकुर पूरी तरीके से रेस नजर आ रहे हैं। बैठकों का दौर चल रहा है। आज भी प्रदेश अध्यक्ष की मोचा प्रकोष्टों के साथ बैठक हुई। राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में बैठक कायोजन किया गया। नए कारेकारणी सदस्यों में गीता कोड़ो और शहजादा अन्वर भी इस दोरान मौजूद रहें। कांगरिस के नए प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता में बैठक कायोजन किया गया। संगठन को मजबूती कैसे मिले, संगठन को कैसे मजबूत किया जा, ऐसे लेकर लगातार बैठक के हो रही है। और साथी राजेश ठाकुर ने ये भी कहा है कि अब अपनी पीड़ा छोड़ी हो और जनता की पीड़ा को समझे। और सीधा रूख करेंगे सेयोगी विपन पाध्याय मारे साथ मौजूद है। जारखन कॉंग्रेस के अध्धक्ष बनने के बाद राजेश ठाकुर संगठन को नई उर्जा देने के लिए लगातार प्रयास में जुट गया है। जिस तरह से सनिवार को जिला अध्यक्षों के साथ प्रदेश अध्यक्ष ने बैठक की थी और कई महत्पून टास्क दिये थे। ठीक उसी तरज पर आज भी जो जारखन कॉंग्रेस के विभिन मौर्चा प्रकोष्ट के अध्यक्ष है। उनके साथ कॉंग्रेस भौन में तकरीबन तीन घंटे तक प्रदेश अध्यक्ष ने बैठक की और इस बैठक के दोरान कई महत्पून दिशा निर्देश भी विभिन मौर्चा प्रकोष्ट के अध्यक्षों को दिया गया है। इस तरह से एक बड़ा निर्देश प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से दिया गया है कि अब अपने मान और सम्मान की बात ना करते हुए जो कॉंग्रेस के लोग हैं वो जनहित का मान सम्मान की लड़ाई लड़े किस तरह से जनता को केंदर बिंदू में रखते हुए जनहित के मुद्दो को पूरा करते हुए जो कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में भी तमाम चीजों को दिया गया था तो किस तरह से संगठन जो है सरकार और जनता के बीच सेतु का काम करें इसका दिसा निर्देश भी आज की बैठक में दिया गया है और इन बातों का भी इस परस न निर्देश दिया गया है कि सभी जिलों में जो विभिन मोर्चा प्रकोष्ट है वो प्रदेश की सहमती से कमीटी का विस्तार करें जिला में कमीटियां बनाए लेकिन उसमें इन चीजों का ध्यान रखने का भी निर्देश दिया गया है कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई जिला में प्रखंड का अध्यक्ष हो तो उसे किसी मोर्चा प्रकोष्ट के प्रदेश कमीटी में जगा दे दी जाए और जो सबसे बड़ी बात कही गई है कि आधिकारियों तक कॉंग्रेस के लोगों को पहुचना है जनता के काम कराने है और ऐसे में जो अधिकारी काम नहीं करेगा जो काम करने को लेकर कोता ही दिखाएगा उससे पहले कॉंगरेस के जो कारेकरदा और जो नेता है वो आगरह करेंगे और आगरह के बाद भी अगरात नहीं बनी तो कॉंगरेस उनके खिलाप सत्यागरह भी करेगी तो जिस तरह से नए तेवर के साथ कॉंग्रेस के संगठन को मजबूत करने की कबायद में प्रदेश अधक जूटे हैं और जो माती जिमेदारी केंदरी नित्रितु ने दिया है और जिस तरह से अध्यक्ष बनने के बाद भी राजेश ठाकूर ने इस बात पर जोर दिया था कि कॉंग्रेस जन के चेहरे पे मुस्कान लाना उनकी पहले प्राथमिक्ता होगी क्योंकि राहूल गांधी ने भी उनने यही निर्देश बतोर अध्यक्ष काम करने का दिया है और आज की इस बैठक की अगर बात करें तो जिस तरह से जो विभिन मोर्चा प्रकोष्ट है जिस उद्देश के साथ गठन हुआ है उसको पूरा करने का भी टार्गेट यहां पर दिया गया है और जो बाते प्रमुक्ता इस बैठक में हुई है कि कई ऐसे मोर्चा प्रकोष्ट है जिनका गठन तो कर लिया गया है लेकिन वो फंक्सन में नहीं है तो ऐसे में इन तमा काटी के विधायक चुनाव में जीत कर आ सके और जो टार्गेट दो हजार चौबिस का उसमें अभी से किस तरह की तैयारियां कॉंग्रेस करें इन तमाम चीजों पर मन्थन हुआ है कारेकारी अध्यक्स और सांसद गीता कोडा भी इस बैठक में मुझूद रही इसके अला करना है तो कुल मिला कर यह कहा जा सकता है कि अध्यक्ष बनने के बाद से अब कॉंग्रेस में को एक नए तेवर और कलेवर के साथ राजी की राजनीती में प्रदेश अध्यक्स चक्रिये करना चाहते हैं उन तमाम चीजों को देखते विए जो दो दिवसिये बैठकों का दोर था जारकन कॉंग्रेस का वो काफी मातपूर है बहुत बहुत शुक्रिये आपका बिन तमाम जानकारियों के लिए तो मातपूर बैठक का आयो जन्न नए कॉंग्रेस के नए प्रदेश अध्यक्ष राचेश ठाकुर की अध्यक्षता में की गई जिसमें संगठन की मजबूती और दो हजार चौबिस के चुनाओ को लेकर भी बात चीत हुई तो लगातार बैठकों का दौर जारी है कॉंग्रेस के ये जो नए कारेकारणी जो सदस से हैं वो भी इस बैठक में शामिल थे संगठन की मजबूती के लिए लगातार ये दो दिवस ये बैठक का आयोजन जिसमें प्रदेश अध्यक्ष राजे श्ठाकुर की अध्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया और कई माइनों में ये बैठक एहम मानी जा रही है क्योंकि संगठन को कैसे मजबूती दिलाई जाए इसे लेकर लगातार कॉंग्रेस अब रेस नजर आ रही है